अस्सलाम वालेकुम। आज हम डिस्कस करेंगे Plantar Fasciitis को। Plantar Fasciitis हमारे पास फुट के सोल की एक कंडीशन है। उसे डिस्कस करने से पहले हमें प्लांटर फेशिया को और उसकी एनाटमी को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करना है। प्लांटर एपोन्यूरोसिस ये हमारे पास एक थिक बैंड आपको शो हो रहा है वाइटिश ग्रे कलर का। ये हमारे पास कैल्केनियम बोन जो कि हमारे पास हील बोन होती है उसके मीडियल ट्यूबरकल से ओरिजिनेट होता है। मैं आपको इसकी दूसरी डायग्राम दिखाती हूँ। उसके बाद ये डिस्टली यहाँ से एक्सटेंड होता हुआ फ़ैन लाइक स्ट्रक्चर है, ये बिल्कुल डिजिट्स की तरह जो है ये आइसोलेट होकर डिजिट्स की तरफ जा रहा है और हमारे पास जाकर लग रहा है towards the base of toes, यानी कि बेस ऑफ टो यानी हेड ऑफ मेटाटार्सल्स पे जाके ये अटैच हो रहा है। ये हमारे पास प्रॉक्सिमल टू डिस्टल एक प्रॉपर एक फ्रेमवर्क बना रहा है सोल का। प्लांटर एपोन्यूरोसिस हमने ये चीज़ पहले भी डिस्कस की थी कि एपोन्यूरोसिस और टेंडन में फ़र्क ये होता है कि टेंडन हमारे पास ट्यूबुलर लाइक स्ट्रक्चर होता है और जो प्लांटर एपोन्यूरोसिस है यानी कि ये जो ये भी एक टेंडन लाइक एक थिक स्ट्रक्चर है जिस तरह के ये डायग्राम में शो हो रहा है, लेकिन एपोन्यूरोसिस हमारे पास भी एक टेंडन ही की सिमिलैरिटी है लेकिन ये शीथ लाइक होता है। ये एक थिक बैंड है कनेक्टिव टिश्यूज़ का जो कि हमारे सोल फुट को जो है वो कवर करता है और एक कनेक्शन प्रोवाइड करता है from the calcaneal bone to metatarsals. और इसके बहुत से जो है वो इसके फंक्शंस हैं, इसकी एनाटॉमिकल ओरिएंटेशन की बेसिस पे किस तरह से ये हमारी फुट की प्रोपल्जन में हेल्प करता है, हमारे गेट साइकिल में इसका क्या रोल है, ये हम डिस्कस करेंगे। Plantar Fasciitis के केस में हमारे पास इस थिक बैंड की इन्फ्लेमेशन हो जाती है। इन्फ्लेमेशन क्यों होती है ये डिपेंड करता है कि आपका आ, कोई मसल जो है वो मसल वीकनेस तो है वो तो Plantar Fasciitis की कॉज हो सकती है, लेकिन इसके अलावा है कि आपके टाइप्स ऑफ शू क्या हैं। फॉर एग्जांपल कुछ लोग जो है वो हील्स बहुत पहनते हैं और उन, अगर उनकी कोई फुट की स्ट्रक्चरल डिफॉर्मिटी है या कोई इरेगुलर वॉकिंग सरफेस है जिस पर वो बहुत प्रोलॉन्ग्ड वॉकिंग कर रहे हैं तो उस सिचुएशन में हमारा ये थिक बैंड इन्फ्लेम्ड हो सकता है। और इसकी मैनेजमेंट में हम आइसिंग यूज़ करते हैं, आइस अप्लाई करते हैं ताकि इन्फ्लेमेशन को हम सबसाइड कर सकें। उसके अलावा हम काफ के स्ट्रेचेज अप्लाई करते हैं, अल्ट्रासाउंड करते हैं ताकि इन्फ्लेमेशन को जो है वो ख़त्म किया जा सके, टेंस अप्लाई करते हैं। तो ये कुछ हम और फिर हम कुछ एक्सरसाइजेस परफॉर्म कराते हैं क्योंकि इसमें हमारे पास जो मोस्ट कॉमन सिम्टम जो पेशेंट लेके आता है क्लिनिक में वो होता है हील पेन।
पेशेंट को हील पेन होती है और हील पेन अगर हो रही है तो ज़रूरी नहीं है कि पेशेंट को यूरिक एसिड जो है वो बॉडी में ज़्यादा हो गया। इसके चांसेस ये भी हो सकते हैं कि आपके जो Plantar Fasciitis की ओरिजिन जो जहाँ पर मीडियल ट्यूबरकल ऑफ कैल्केनियम पे है उसमें कोई प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि हमारे पास प्लांटर एपोन्यूरोसिस अभी हमने डिस्कस किया कि ये प्रोपल्जन मूवमेंट में हेल्प करता है। अभी हम इसको डिस्कस करते हैं कि किस तरह से। ड्यूरिंग गेट हमें पता है कि हमारे पास स्विंग और स्टांस फेज़ होता है। स्विंग फेज़ वो होता है जिसमें हमारा जो लेग है वो इन द एयर होता है और इन स्टांस फेज़ हमारा leg in contact with the ground होता है और वो वेट बेरिंग फेज़ होता है, जबकि स्विंग फेज़ एक नॉन वेट बेरिंग फेज़ होता है। अब हमारे पास ड्यूरिंग द गेट सबसे पहले हील स्ट्राइक करती है, हील ही सबसे पहले स्ट्राइक करती है। उसके बाद हमारे पास वेट एक्सेप्टेंस फेज़ आता है जिसमें हमारे पास फुट जो है वो प्रॉपर पूरा सोल उसका ग्राउंड के साथ जो है वो इन कांटेक्ट में आ जाता है। उसके बाद मिड स्टांस आता है जिसमें हमारा जो है लोड एक्सेप्ट कर चुका होता है और पूरा वेट हमारे फुट पे आ जाता है। फिर हमारे पास प्री स्विंग फेज आता है जिसमें हमारे पास पहले हमारे पास होती है हील ऑफ और एंड पे हमारे पास टो ऑफ होते हैं, तो हमारा फेज जो है वो अल्टरनेट होता है टूवर्ड्स द स्विंग फेज। ये अल्टरनेटिवली चलता रहता है स्विंग स्टांस हमारे पास पूरे गेट साइकिल में। ठीक हो गया। Heels one heel strike to another heel strike की जब हमारे पास बात आती है तो एक वन कंप्लीट गेट साइकिल होता है। अब गेट के दौरान इस गेट स्टांस और स्विंग फेज में बहुत सी फोर्सेस हैं जो कि हमारे फुट पर स्ट्रेस डाल रही होती हैं। हमारे फुट में कुछ आर्चेज होती हैं, जैसे कि मीडियल लॉन्गिट्यूडनल आर्च होती है, हमारे पास लेटरल लॉन्गिट्यूडनल आर्च होती है, लेकिन मोस्टली हम मीडियल लॉन्गिट्यूडनल आर्च की बात करते हैं क्योंकि इसका हमारे पास गेट साइकिल में मेन रोल है। ये किस तरह से है कि अगर इसके पीछे एक मैकेनिज़्म है जिस मैकेनिज़्म की बेस पे ये आर्च जो है वो मेंटेन रहती है मीडियल साइड पे और हमारे आ, हमें जो है वो वॉकिंग एक सिस्टमेटिक मैनर में अलाउ करती है। और इसमें Plantar Fasciitis की एनाटॉमिकल ओरिएंटेशन हेल्प करती है कि किस तरह से इस आर्क को throughout the gait maintain रखना है। लेकिन कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिसमें Plantar Fasciitis की कॉज ये होती है कि प्रोलॉन्ग्ड फुट प्रोनेशन रखने की वजह से हमारे पास Plantar Fasciitis कॉज होता है। अब प्रोनेशन सुपिनेशन के लिए मैंने यहाँ एक डायग्राम ड्रॉ किया कि ये नॉर्मल फुट की पोजीशन थी, ये जब हमारे पास इनवर्ड मूव करता है तो सुपिनेशन होती है और away from the body move करता है तो प्रोनेशन होती है। तो जिस पेशेंट में प्रोलॉन्ग्ड प्रोनेशन हो रही है फुट पे, वो स्ट्रक्चरल डिफॉर्मिटी की वजह से हो सकती है, मसल वीकनेस की वजह से हो सकती है, या कुछ ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनकी लो आर्च्ड जो है वो फुट होता है, जैसे कि उनकी जो आर्चेज होती हैं, ये जो मीडियल लेटरल लॉन्गिट्यूडनल आर्चेज हैं, ये फ्लैट होती हैं, इतनी ज़्यादा नहीं होती हैं, कर्व नहीं होती हैं, उनमें प्रोनेट प्रोनेशन ऑफ फुट जो है वो मोर कॉमनली जो है प्रेजेंट होता है और वो Plantar Fasciitis कॉज कर सकता है। Plantar Fasciitis हमारे पास प्रोपल्जन मूवमेंट में किस तरह से हेल्प करता है कि ये कैल्केनियस और मेटाटार्सल्स के दरमियान में एक कनेक्शन प्रोवाइड कर रहा है। लाइक जब हम हील स्ट्राइक करते हैं और हमारे जो है सोल ऑफ फुट पे जो ये कनेक्शन है, ये ये बैंड उस वक्त टेंस्ड हो जाता है, टेंशन में आ जाता है, ताकि ये मेटाटार्सल और कैल्केनियस को आपस में जो है वो कनेक्ट रखे और स्प्रेडिंग को प्रिवेंट कर सके। ये दो, ये इसकी जो टेंशन है ये डिस्टेंस बिटवीन the calcaneus और मेटाटार्सल्स को शॉर्टन कर देती है और इसी दौरान हमारे पास मीडियल लॉन्गिट्यूडनल आर्च जो है एलिवेट हो जाती है और जब वो एलिवेट होती है तो हमारे पास ये एलिवेट होने से जो ग्राउंड रिएक्शन फोर्सेस हैं और जो हमारे पास वर्टिकल फोर्सेस बॉडी की आ रही हैं उनको वो जो है वो रिड्यूस कर सकती हैं, क्योंकि हमारे पास जो वर्टिकल और ग्राउंड रिएक्शन फोर्सेस की ओरिएंटेशन है वो एक दूसरे से ऑपोजिट है। तो ये हमारी जो मेटाटार्सल्स और टार्सल्स हैं ये क्या करते हैं कि ये इस ग्राउंड रिएक्शन फोर्सेस को और हमारे वेट फोर्सेस को जो है ये क्या करती हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर लेती हैं, क्योंकि ये ग्लाइडिंग जॉइंट्स होते हैं। ये हमारे पास बहुत स्मॉल जॉइंट्स होते हैं, इनके इन लेवल इसके लेवल पे ग्लाइडिंग होती है और ये अपने वेट को थ्रू आउट डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं, वेट बेयरिंग फोर्सेस को और ग्रेविटी की फोर्सेस को, जिसकी वजह से जब हमारे पास नी जॉइंट और हिप जॉइंट जो है उन तक पहुंचने से पहले पहले वेट डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और हमारी जो है वो उन जॉइंट्स पर इतना लोड नहीं आता है। तो ये एक तरह से शॉक एब्जॉर्बर भी है इस इस हवाले से और ये हमारी फुट की आर्च इसको सपोर्ट करने के साथ साथ हमारी प्रोपल्जन मूवमेंट में हेल्प कर रहा है, क्योंकि ये एक विंडलेस एक मैकेनिज्म है जिसके ऊपर एक नेक्स्ट वीडियो मैं ज़रूर बनाऊंगी, क्योंकि ये एक, एक बिल्कुल ही आउट ऑफ the way बात चली जाएगी। अभी हम जस्ट एनाटमी पर और उसके प्रॉब्लम पर फोकस कर रहे हैं। तो अब हमारे पास जो शॉक एब्जॉर्प्शन इसका इफ़ेक्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये हमारे दूसरे वेट बेरिंग जॉइंट नी और हिप जॉइंट को भी जो है प्रोटेक्ट करता है। और जो हमारी Plantar Fasciitis वाली कंडीशन है इसे हम रनर्स हील भी कहते हैं, क्योंकि जो प्रोलॉन्ग वॉकिंग करते हैं या प्रोलॉन्ग जो है फुट का इस्तेमाल करते हैं उनमें ये हील पेन जो है ये कॉमनली प्रेजेंट होती है और ये Plantar Fasciitis वाली कंडीशन को प्रेजेंट भी करते हैं। So that's all from Plantar Fasciitis. I hope आपको ये कंडीशन जो है वो क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट इंशाल्लाह मैं विंडलेस मैकेनिज़्म पे ज़रूर लेक्चर बनाऊंगी कि कौन सा मैकेनिज़्म है जिसको प्लांटर फेशिया जो है जिसमें इन्वॉल्व होता है और किस तरह से हमारी फुट की प्रोपल्जन मूवमेंट में हेल्प करता है। सो, आप मेरे CHANNEL को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।